देखिए, सामान्य हिंदी कक्षा बारह के जो छात्र हैं वो विशेष रूप से ध्यान देंगे। यह वीडियो उनके लिए ही स्पेशली बनाया जा रहा है। सामान्य हिंदी कक्षा बारह के जो छात्र हैं, जैसा कि आप सभी को ज्ञात हो कि कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण शैक्षिक सत्र जो 2020-21 है, यानी इस साल का जो सत्र है, में समय से विद्यालयों में पठन पाठन का कार्य न हो पाने की स्थिति में सम्यक विचारोपरांत विषय विशेषज्ञों की समिति द्वारा निम्नवत 30 प्रतिशत पाठ्यक्रम कम किए जाने की अनुशंसा की गई है, यानी 30 प्रतिशत कोर्स आपके घटा दिए गए हैं। सिर्फ इस साल के लिए कौन-कौन से चैप्टर्स आपको नहीं पढ़ने हैं, इसके बारे में हम आपको बताते हैं। गद्य हेतु निर्धारित पाठ्य वस्तु में, यानी गद्य में आपको कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर का रॉबर्ट नर्सिंग होम में नहीं पढ़ना है, साथ ही हरिशंकर परसाई का निंदा रस नहीं पढ़ना है आपको, ठीक है। काव्य हेतु निर्धारित यानी कि दो चैप्टर आपको नहीं पढ़ने हैं, रॉबर्ट नर्सिंग होम में और निंदा रस, दो चैप्टर आपके पाठ्य पुस्तक से इस साल के लिए हटा दिए गए हैं। अब देखिए, काव्य हेतु निर्धारित पाठ्य वस्तु में कौन-कौन से चैप्टर्स आपको नहीं पढ़ने हैं। मैथिली शरण गुप्त का गीत नहीं पढ़ना है, जयशंकर प्रसाद का गीत नहीं पढ़ना है, सुमित्रा नंदन पंत का परिवर्तन नहीं पढ़ना है, रामधारी सिंह दिनकर जी का पुरुरवा और उर्वशी नहीं पढ़ना है। यानी कि काव्य में आपको चार चैप्टर्स नहीं पढ़ने हैं, मैथिली शरण गुप्त का गीत, जयशंकर प्रसाद का गीत, सुमित्रा नंदन पंत का परिवर्तन और रामधारी सिंह दिनकर का पुरुरवा और उर्वशी नहीं पढ़ना है। अब देखिए आगे, कथा साहित्य जो आपकी पाठ्य पुस्तक है, इसमें से शिवानी और लाटी कहानी आपको नहीं पढ़नी है। संस्कृत हेतु निर्धारित पाठ्य वस्तु में भोजस्य औदार्यम आपको नहीं पढ़ना है, ठीक है। संस्कृत व्याकरण संज्ञा में राजन जगत सरित का आपको ये सब संज्ञा रूप नहीं पढ़ना है। सर्वनाम में सर्व इदम यद नहीं पढ़ना है। काव्य सौंदर्य के तत्व में भ्रांतिमान एवं संदेह अलंकार को नहीं पढ़ना है। अब देखिए, उपर्युक्त के अनुक्रम में सत्तर प्रतिशत का पाठ्यक्रम निम्नवत है, यानी पूर्णांक सौ में क्या क्या आपसे पूछे जाएंगे, क्या परीक्षा का प्रारूप होगा, इसके विषय में चर्चा कर लेते हैं। हिंदी गद्य साहित्य का इतिहास से संबंधित पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसके लिए पांच अंक आपके लिए निर्धारित होंगे। अब देखिए, इसी प्रकार से काव्य साहित्य का विकास से संबंधित पांच बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसके लिए पांच अंक निर्धारित होगा। पाठ्यक्रम में निर्धारित गद्यांशों पर आधारित प्रश्न उत्तर आपसे पूछे जाएंगे, यानी गद्य से संबंधित एक गद्यांश दिया होगा जिस पर आधारित पांच प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसके उत्तर आपको लिखने होंगे, उसके लिए पांच अंक दिया जाएगा। पाठ्यक्रम में निर्धारित पद्यांशों पर आधारित भी पांच प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसके लिए दस अंक निर्धारित होगा।
अब देख लेते हैं पाठ्यक्रम, सॉरी, गद्य के लिए दस हैं, ठीक है। गद्य के लिए पाँच प्रश्न दिए जाएँगे और उसके लिए दस अंक निर्धारित होगा, यानी दो दो अंक का एक एक प्रश्न होगा। और इसी तरह पद्यांश में भी पाँच प्रश्न दिए जाएँगे और उसके लिए भी दो दो अंक निर्धारित होगा, यानी पूरे दस अंक का होगा। अब देखिए आगे कहता है कि पाठ्यक्रम में निर्धारित लेखकों का साहित्यिक परिचय एवं कृतियाँ लिखनी होंगी, जिसके लिए आपको पाँच अंक दिए जाएँगे। इसी तरह से किसी एक कवि का साहित्यिक परिचय एवं कृतियाँ पूछी जाएगी, जिसकी शब्द सीमा अस्सी शब्द होगी, इसके लिए पाँच अंक निर्धारित होगा। पाठ्यक्रम में निर्धारित कहानियों का सारांश एवं उद्देश्य पर आधारित प्रश्न लिखे होंगे, जिसके लिए पाँच अंक निर्धारित होगा। आगे देखिए, पाठ्यक्रम में निर्धारित खंड काव्य की कथा वस्तु एवं प्रमुख पात्रों का चरित्र चित्रण करना होगा, जिसके लिए पाँच अंक निर्धारित होगा। खंड काव्य आलोक वृत्त आपके लिए चलता है प्रयागराज में। देखिए आगे देखिए क्या होगा, खंड ख यानी कि हिंदी सेकंड में क्या क्या पूछा जाएगा आपसे, ये भी पचास अंक में। पाठ्यक्रम चूँकि अब एक ही पेपर होता है हिंदी का, परंतु फिर भी सुविधा की दृष्टि से खंड क और खंड ख कर दिया गया है। देखिए पाठ्यक्रम में निर्धारित संस्कृत गद्य का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद करना होगा, जिसके लिए सात अंक निर्धारित होंगे। पाठ्यक्रम में निर्धारित संस्कृत पद्य का संस्कृत हिंदी अनुवाद करना होगा, जिसके लिए भी सात अंक निर्धारित होंगे। लोकोक्ति एवं मुहावरों का अर्थ वाक्य प्रयोग के साथ देना होगा, इसके लिए दो अंक निर्धारित होंगे। ठीक है, ये कक्षा ग्यारह और बारह दोनों के वस्तुनिष्ठ प्रश्न पूछे जा सकते हैं आपसे। हम्म। अब देखिए संधि में दीर्घ गुण यण अयादि में से किन्हीं तीन संधियों से संबंधित शब्दों का संधि विच्छेद आपसे परीक्षा में पूछा जाएगा, जिसके लिए तीन अंक निर्धारित होंगे। संस्कृत शब्दों में विभक्ति की पहचान करनी होगी, जिसके लिए दो अंक निर्धारित होंगे। शब्दों में सूक्ष्म अंतर पूछा जाएगा, दो अंक का। अनेकार्थी शब्द दो अंक, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द यानी कि वाक्यांश केवल दो पूछे जाएँगे, जिसके लिए दो अंक निर्धारित होगा। वाक्यों में त्रुटि मार्जन, लिंग वचन कारक काल एवं वर्तनी संबंधी त्रुटियाँ यानी कि वाक्य अशुद्ध होंगे, शुद्ध करके आपको लिखने होंगे। दो ऐसे वाक्य आएँगे, ठीक है, अशुद्ध वाक्य जिसको शुद्ध करके लिखना होगा और उसके लिए दो अंक निर्धारित होंगे। अब देखिए रस में आपको क्या क्या पढ़ना है, श्रृंगार, करुण, हास्य, वीर एवं शांत रस, जिसके लक्षण एवं उदाहरण आपको देने होंगे। ऐसे इसके लिए दो अंक निर्धारित होगा। कोई एक रस उसका लक्षण एवं उदाहरण पूछेगा, उसके लिए दो अंक निर्धारित होगा। ठीक है, अलंकार, अलंकार में शब्दालंकार में अनुप्रास, यमक, श्लेष के लक्षण एवं उदाहरण आपको पढ़ने हैं। साथ ही अर्थालंकार में उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा के लक्षण एवं उदाहरण पढ़ने, जिसके लिए दो अंक निर्धारित होगा। अब देखिए छंद में क्या क्या पढ़ना है, मात्रिक, चौपाया, चौपाई, दोहा, सोरठा, कुंडलियाँ के लक्षण एवं उदाहरण आपको पढ़ने हैं, जिसके लिए दो अंक निर्धारित होगा।
देख लीजिए, ये परीक्षा का जो प्रश्न पत्र था इस तरह से आएगा। आगे क्या पूछा जाएगा, पत्र लेखन के अंतर्गत आपको नियुक्ति आवेदन पत्र लिखना होगा या बैंक से किसी व्यवसाय के लिए ऋण प्राप्त करने का आवेदन पत्र लिखना होगा या अपने नगर या गांव की सफाई हेतु संबंधित अधिकारी को प्रार्थना पत्र लिखना होगा, जिसके लिए छः अंक निर्धारित होंगे। अब देखिए निबंध। निबंध में विज्ञान, वाणिज्य, शिक्षा, कृषि, सामाजिक एवं राजनीतिक चेतना पर आधारित जनसंख्या, स्वास्थ्य, शिक्षा और पर्यावरण से संबंधित कोई एक निबंध पूछेगा, जिसके लिए नौ अंक निर्धारित होंगे। इस तरह यह परीक्षा का पूरा प्रारूप था। इसे अच्छे तरीके से रोक के देखने का प्रयास करिए या लिख लीजिए कहीं। आगे देखिए, पाठ्य पुस्तक में क्या क्या पढ़ना होगा आपको। सामान्य हिंदी विषय के लिए निम्नवत पाठ्य पुस्तक का अध्ययन करना होगा। अब देखिए कौन कौन से पाठ का अध्ययन करना होगा। यहाँ से आप अपनी पाठ्य पुस्तक खोल लीजिए और उन उन चैप्टर पे टिक कर लीजिए जो जो चैप्टर आपको पढ़ने हैं। इसके विषय में हम एक बार फिर से बताते हैं कौन कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं। गद्य हेतु निर्धारित पाठ्य पुस्तक में आपको वासुदेव शरण अग्रवाल का राष्ट्र का स्वरूप पढ़ना है, ठीक है। तीसरा चैप्टर अशोक के फूल, जो कि डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी द्वारा लिखित है, इसको भी आपको पढ़ना है। प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी का भाषा और आधुनिकता पढ़ना है। यानी तीन चैप्टर गद्य में आपको पढ़ने हैं। इसी तरह काव्य हेतु निर्धारित पाठ्य पुस्तक में आपको पवन दूतिका पढ़ना है, कैकई का अनुताप पढ़ना है, श्रद्धा मनु पढ़ना है, सुमित्रा नंदन पंत का नौका बिहार और बापू के प्रति पढ़ना है, महादेवी वर्मा का गीत पढ़ना है, रामधारी सिंह दिनकर का अभिनव मनुष्य पढ़ना है और सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय का मैंने आहुति बनकर देखा और हिरोशिमा पढ़ना है। यानी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात चैप्टर आपको पढ़ने हैं। आप इस पर टिक मार्क कर लें कि कौन कौन से चैप्टर पढ़ने हैं काव्य में। आपको एक बार से फिर से सुन लीजिए कि कौन कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं। पवन दूतिका, कैकई का अनुताप, श्रद्धा मनु, नौका विहार बापू के प्रति, गीत और अभिनव मनुष्य, मैंने आहुति बनकर देखा और हिरोशिमा। और गद्य में आपको चार चैप्टर पढ़ने, देखिए एक ये भी है, कौन कौन से चार चैप्टर होंगे गद्य में। राष्ट्र का स्वरूप, अशोक के फूल, भाषा और आधुनिकता, तेजस्वी मन के संपादित अंश। अब देखिए कथा साहित्य हेतु निर्धारित पाठ्य वस्तु में ध्रुव यात्रा आपको पढ़ना है, पंचलाइट पढ़ना है और बहादुर पढ़ना है। अब देखिए पुस्त खंड काव्य में आपके लिए प्रयागराज के लिए है आलोकवृत्त, इसे आपको पढ़ना है जो कि श्री गुलाब खंडेलवाल द्वारा रचित है। अब देखिए संस्कृत हेतु निर्धारित पाठ्य वस्तु में आपको क्या क्या पढ़ना है। आत्मज्ञ एवं सर्वज्ञ पढ़ना है, संस्कृत भाषा महत्वम पढ़ना है, जातक कथा पढ़ना है, सुभाषित रत्नानि पढ़ना है, महामना मालवी पढ़ना है, पंचशील सिद्धांता पढ़ना है, परिशिष्ट व्याकरण शब्द रूप धातु रूप ये आपको पढ़ना है, ठीक है। ये संस्कृत के लिए निर्धारित पाठ्य वस्तु है। यह सब आपको जो नीचे बताया गया है ये चीज़ें आपको पढ़नी है और जो ऊपर बताया गया था शुरू में वो आपको नहीं पढ़ना था, ठीक है। आज के लिए इतना ही, फिर से हम जुड़ेंगे आपसे एक नए से एक नए वीडियो को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, महादेव। इस वीडियो को अच्छे से आप पढ़ लें और समझ लें।